नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के आपके अपने पसंदीदा चैनल pawansut entertainment में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप सबके चहेते सितारे एक एल्बम सॉन्ग का कितना रुपया लेते हैं। तो हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आप सबके चहेते सितारे एक एल्बम गाना गाने के लिए आखिर कितना रुपया लेते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे चैनल का वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप सबके चहेते स्टार गायक सिंगर एक सॉन्ग का कितना रुपया लेते हैं, जो अपना ऑडियो वीडियो और एक्टिंग सारा उस कंपनी को देते हैं, उस सॉन्ग के लिए वो कितना लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ankushraja। हाँ दोस्तों, भाई ankushraja ये भी बहुत बड़े स्टार गायक हैं और अभिनेता भी ये बन गए हैं। सिंगर और सिंगर और अभिनेता भी हैं, ये गायक और अभिनेता भी हैं और सिंगर और हीरो भी हैं। तो ये दोस्तों एक अपने सॉन्ग के लिए चालीस से पचास हज़ार रुपया लेते हैं। दोस्तों इनका बहुत सारा गाना हिट हो चुका है और बहुत सारे गाना इनका हिट होता है, इनके गाने मार्केट में बजते रहते हैं। गोलू गोल्ड, अगला नाम आता है दोस्तों गोलू गोल्ड। गोलू गोल्ड का भी बहुत सारे गाने हिट होते हैं, ये भी मार्केट में अच्छा खासा गाना गा रहे हैं, इनके गाने पर भी बहुत अच्छा व्यूज आते हैं, अच्छे रिस्पॉन्स मिलते हैं। तो दोस्तों गोलू गोल्ड चालीस से पचास हज़ार रुपया लेते हैं अपने एक गाना के लिए। तो अगला नंबर आता है धनंजय धड़कन। दोस्तों धनंजय धड़कन का भी बहुत सारा गाना हिट हो चुका है, बहुत सारे इनके गाने पे व्यूज आते हैं। अब तक इनके दो गाने यूट्यूब पर सौ मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज चले गए हैं, यानी दस एक करोड़ दस सॉरी हंड्रेड मिलियन व्यूज इनके गाने पे जा चुके हैं। अगला बारी आता है दोस्तों राकेश मिश्रा। राकेश मिश्रा एक उभर एक सुपरस्टार गायक और हीरो भी हैं, ये गायक और अभिनेता भी हैं और एक्टर भी हैं। तो इनके भी बहुत सारे सॉन्ग वायरल होते हैं और इनका फ़िलहाल एक सॉन्ग बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है जो सौ मिलियन गया है और ये भी बहुत बड़े स्टार हैं। तो ये दोस्तों अपने एक सॉन्ग के लिए साठ से सत्तर हज़ार रुपया लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, राकेश मिश्रा साठ से सत्तर हज़ार रुपये लेते हैं और ये गायक और अभिनेता दोनों हैं। इनकी फिल्में भी हिट होती हैं और इनके गाने भी बहुत ज़्यादा बजते हैं। अगला बारी आता है गुंजन सिंह। दोस्तों ये भी बहुत पॉपुलर सिंग एक्टर हैं और सिंगर भी हैं। इनके गाने भी बहुत अच्छे भी बजते हैं और इनके मूवी को भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। जो गुंजन सिंह भी साठ से सत्तर हज़ार एक सॉन्ग के लिए लेते हैं।
अगला बारी आता है अरविंद अकेला कल्लू। तो दोस्तों ये बहुत पुराने गायक हैं, ये अपनी गायकी इन्होंने बचपन लाइन से ही स्टार्ट किया था और आज ये आज के डेट में ये बहुत बड़े सिंगर और एक्टर भी हैं, यानी गायक और अभिनेता भी हैं। इनके इनके सॉन्ग भी बहुत अच्छा बजते हैं और फिल्म भी बहुत ज़्यादा चलते हैं। इनका एक सॉन्ग अभी हंड्रेड मिलियन क्रॉस क्रॉस किया है और इनका भी बहुत सारा एल्बम आते रहता है और बहुत सारे फिल्में हिट गई हैं। तो दोस्तों ये एक सॉन्ग के लिए सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये लेते हैं। अगला बारी आता है pramodpremi यादव। तो दोस्तों इनके सॉन्ग बहुत ज़्यादा बज रहे हैं और जब से इन्होंने कृष्णा बेदर्दी से सॉन्ग सॉन्ग ले रहे हैं तब से बहुत ज़्यादा बज रहे हैं और इनके हर सॉन्ग का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, बहुत ज़्यादा बजता है और ये एक्टर भी हो गए हैं और बहुत अच्छा गाते हैं और एक्टर और सिंगर भी हैं, गायक और अभिनेता भी हैं। pramodpremi का भी बहुत अच्छा खासा मार्केट में सॉन्ग बजते हैं और इनका बहुत सारे अभी फिल्म आ रहे हैं और बहुत सारे फिल्म आ भी गए हैं। तो इन ये अस्सी से नब्बे हज़ार लेते हैं ये सॉन्ग के लिए। और अगला बारी आता है दोस्तों समर सिंह। समर सिंह भी एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर सिंगर बन गए हैं। इनके बहुत सारे गाना जो हैं हिट हो रहे हैं, मिलियनों में व्यूज जा रहे हैं। ये भी अपना फी बढ़ा दिया है इन्होंने और ये भी एक्टर और सिंगर दोनों हैं, यानी गायक और अभिनेता ये भी दोनों हैं। इनके भी कई सारे फिल्में आ रहे हैं। तो दोस्तों समर सिंह एक सॉन्ग के लिए अस्सी से नब्बे हज़ार रुपया लेते हैं। अगला बारी आता है riteshpandey। तो दोस्तों riteshpandey ने बहुत कम समय में अपना पहचान बनाया है और इनके बहुत सारे सॉन्ग हिट जा हिट हो चुके हैं। एक सॉन्ग फिलहाल इनका बहुत ज़्यादा बजा है, हेलो कौन, बहुत ज़्यादा हिट रहा था ये सॉन्ग और पीवा से पहले भी डेढ़ सौ मिलियन गया था और हेलो कौन भी पाँच सौ मिलियन प्लस जा चुके हैं। इनके बहुत सारे मूवीज भी आ गए हैं। riteshpandey एक्टर, सिंगर और एक्टर दोनों हैं, गायक और अभिनेता हैं। इनके फिल्में भी बहुत अच्छा चलती हैं, हिट होती हैं। तो ये दोस्तों नब्बे से पंचानवे हज़ार लेते हैं। अगला बारी आता है जुबली स्टार दिनेश लाल यादव। तो दोस्तों ये भी भोजपुरी इंडस्ट्री के काफ़ी पुराने एक्टर और सिंगर हैं। इनके फिल्में बहुत ज़्यादा हिट होती हैं, बहुत ज़्यादा इनके फिल्में चलती हैं और इनके एक फिल्म अभी ढाई सौ मिलियन प्लस गया है। इनके मूवीज बहुत ज़्यादा चलते हैं और इनके सॉन्ग बहुत कम आते हैं। ये सॉन्ग बहुत कम आते हैं और जो भी सॉन्ग आते हैं अपने कंपनी के लिए ही गाते हैं और इनके सॉन्ग ज़्यादातर मूवीज़ में आते हैं और अपने कंपनी के लिए ये सॉन्ग गाते हैं। अगर कभी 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 किसी और कंपनी के लिए ये सॉन्ग गाते हैं तो उसके लिए ये नब्बे से पंचानवे हज़ार रुपया लेते हैं। अगला बारी आता है trending star hit machine Dabangg star khesarilalyadav का। तो भोजपुरी के पॉपुलर सिंगर और पॉपुलर एक्टर khesarilalyadav भी बहुत बड़े स्टार हैं भोजपुरी इंडस्ट्री का, जिनका हर एक सॉन्ग वायरल होता है और हिट होते हैं, जिनके मूवीज भी बहुत ज़्यादा चलते हैं, जिनके बहुत सारे हिट हिट सॉन्ग हो चुके हैं, हिट सुपर हिट मूवीज जा चुके हैं, जिनके हर एक वीडियो का दर्शक बहुत बेतबरी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं, जिनके हर एक वीडियो न्यूज़ जो भी हो बहुत ज़्यादा चलते हैं। तो दोस्तों ये भी ढाई से तीन लाख रुपया लेते हैं एक सॉन्ग के लिए। अगला बारी आता है दोस्तों पावर स्टार pawansingh के बारे में। तो दोस्तों पावर, पावर स्टार pawansingh के बारे में आपको बता दें, भोजपुरी के सबसे पॉपुलर सिंगर और माँ सरस्वती का इनका आवाज़ कहा जाता है कि माँ सरस्वती का इन पर आशीर्वाद है। भोजपुरी के सबसे पॉपुलर सिंगर और एक्टर pawansingh के बारे में, जिनका गाना इंडिया के अलावा बाहर भी बजता है। जब से ये अपना फिल्मी करियर स्टार्ट किया है, एल्बम बहुत कम ही आता है, लेकिन जब भी आता है मार्केट में तहलका मचा देता है। दोस्तों ये, ये pawansingh को लॉलीपॉप सिंगर से भी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं और इनके सॉन्ग अपने देश के अलावा अदर कंट्री में भी बजते हैं। जब से इन्होंने अपना फिल्मी करियर स्टार्ट किया है तब से सॉन्ग एल्बम सॉन्ग कुछ कम ही देते हैं और जो भी देते हैं वो सारे मार्केट में तहलका ही मचा देते हैं। दोस्तों ये अपने एक सॉन्ग के लिए ढाई से तीन लाख रुपया लेते हैं। और दोस्तों आपको ये वीडियो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए और अगला वीडियो में आप किस सिंगर के बारे में और क्या भोजपुरी से जुड़े न्यूज़ चाहते हैं comment करके ज़रूर बताइए। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, comment करिए और शेयर करके अपने दोस्तों के पास भी ये वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए। तो धन्यवाद दोस्तों, जय भोजपुरी, जय भोजपुरी समाज।